Nepotism.
Nepotism.
Nepotism. Hello दोस्तों, मैं अंकित, आपका दोस्त और होस्ट। आप लोग सोच रहे रहेंगे ये Nepotism Nepotism क्या चल रहा है। तो भाई Nepotism एक ऐसा वर्ड है जो आजकल हर एक बंदे की जुबां पे है। हर कोई इसके बारे में बात कर रहा है या डिस्कस कर रहा है। बट Nepotism हर एक जगह पे है, बहुत पहले से, सदियों से है और Bollywood में तो बहुत ज़माने से है। रिमेंबर कपूर खानदान। बट एक्चुअली प्रॉब्लम Nepotism की नहीं है और इवन स्टार किड्स की भी नहीं है। एक्चुअली प्रॉब्लम है टैलेंटेड बंदा, टैलेंटेड एक्टर को रिकग्निशन या काम ना मिलने की।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
अगर बात है टैलेंट की तो कई स्टार किड काफ़ी टैलेंटेड है। For example the great, the legend Rishi Kapoor साहब, फिर सनी देओल, ऋतिक रोशन एंड शाहिद कपूर। ये तो कुछ नाम है, और भी कई स्टार किड ऐसे हैं जो काफ़ी टैलेंटेड हैं, काफ़ी बड़ी बड़ी हिट फिल्में दी है। फॉर एग्जाम्पल उदय चोपड़ा, अर्जुन कपूर, हरमन बवेजा।
चल झूठा।
दोस्तों, इस वीडियो में मैं Nepotism और स्टार किड्स के बारे में बात नहीं करने वाला। हम बात करने वाले हैं या देखने वाले हैं Bollywood के कुछ ऐसे एक्टर्स जिन्हें हम उनके ड्यू क्रेडिट्स नहीं देते और ऐसे एक्टर्स जो काफ़ी अंडररेटेड हैं। तो चलो देखते हैं Bollywood के कुछ ऐसे एक्टर्स जो अंडररेटेड हैं। Randeep Hooda, उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की मानसून वेडिंग मूवी से, जिसमें उन्होंने एक छोटा सा पार्ट प्ले किया था, बट उनको रिकग्निशन मिला अपने रोल साहब बीबी और गैंगस्टर रिटर्न मूवी से। इस मूवी के बाद उन्हें एक कंट्रोवर्शियल मूवी भी की रंग रसिया, बट उनकी करियर की ब्रेक थ्रू मूवी थी हाईवे। हाईवे में उन्होंने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया जो काफ़ी सराहा गया। एंड ऑफकोर्स उसके बाद उन्होंने काम किया सरबजीत मूवी में। उन्हें इस रोल के लिए काफ़ी सराहा गया एंड स्पेशली उनका जो बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन था उसके लिए। And after that he did some movies जिसमें उन्होंने छोटे छोटे रोल्स किए, जैसे कि किक और सुल्तान। अभी रिसेंटली उन्होंने एक हॉलीवुड मूवी में भी काम किया है, वो भी अपने थॉर भैया के साथ। थॉर भैया के साथ उन्होंने दो दो हाथ भी किए इस मूवी में। Pawan Malhotra. Pawan Malhotra ने अपने करियर की शुरुआत की नुक्कड़ टीवी सीरियल से और अपनी पहली मूवी की सलीम लंगड़े पे मत रो। I know काफ़ी अटपटा नाम है, but trust me it's a brilliant movie. इस मूवी के बाद उन्होंने काफ़ी टीवी सीरियल्स किए, थोड़े बहुत मूवी रोल्स किए छोटे मोटे, फॉर एग्जांपल परदेस जैसे मूवी में, बट उनका सबसे बेहतरीन और career break through movie role था ब्लैक फ्राइडे मूवी में। उसके बाद उन्होंने छोटे मोटे रोल्स किए जब we met movie और डॉन सीरीज़ में, नई नई डॉन सीरीज़। उसके बाद उनका सबसे बेस्ट कैरेक्टर रोल प्ले जो किया उन्होंने वो था भाग मिल्खा भाग मूवी में, काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया। एंड सिमिलर रोल उन्होंने ऐसे ही प्ले किया रुस्तम मूवी में।
After that he is been doing lot of Punjabi movies, but trust me उनका काम काफ़ी बेहतरीन रहा है। Vinay Pathak. Vinay Pathak ने अपने करियर की शुरुआत की हिप हिप हुर्रे टीवी सीरियल से, which was one of my favourite TV serial in the nineties and I am sure बहुत से नाइन्टीज़ बच्चों की ये फेवरेट सीरियल थी। After that he did a show called the great Indian comedy show, जो कि एस एन एल की तरह था, जो कॉमेडी स्किट करते थे। उसके बाद उन्होंने एक छोटा रोल किया, काफ़ी ब्रिलियंट रोल किया in a brilliant movie Khosla Ka Ghosla. After that comes is one of the best movie and biggest hit Bheja Fry, जो आगे जाके एक फ्रेंचाइजी बनी बट ज़्यादा चली नहीं। But even after that he did a brilliant movie called Das Vidaniya, जो काफ़ी बेहतरीन मूवी थी। Vinay Pathak कंसिस्टेंटली छोटे रोल बट ब्रिलियंट रोल करते आ रहे हैं। उनका परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतरीन रहता है in most of his movies. Vijay Raaz. Vijay Raaz ने अपने करियर की शुरुआत की भोपाल एक्सप्रेस मूवी से, जिसमें उन्होंने एक छोटा बट बेहतरीन रोल प्ले किया, which is his trademark. After that he played a brilliant a small role in Monsoon Wedding movie. और भाई उसके बाद his most iconic role in the movie Run, yes, the Kauwa biryani वाला। ये रोल इतना पॉपुलर हुआ कि मूवी में सिर्फ यही याद है सबको। अरे बंडू, ये मूवी में कोई स्टार किड भी था क्या?
Control, control, Uday.
उदय भाई से याद आया Vijay Raaz का brilliant comic performance in movie Welcome, and of course कैसे मैं भूल सकता हूँ धमाल मूवी का cameo, one of the awesome one. And of course recently Gully Boy में जो परफॉर्मेंस दिया है वो भी काफ़ी बेहतरीन था। In recent time Vijay Raaz को बहुत सा अप्रिसिएशन मिला है। हाँ, फॉरेनर्स ने भी Vijay Raaz को बहुत अप्रिशिएट किया है, तो हम तो भाई इंडियन हैं, हम और ज़्यादा कर सकते हैं।
अमेरिका का दलाल।
Kay Kay Menon. Kay Kay Menon ने अपने करियर की शुरुआत की भोपाल एक्सप्रेस मूवी से। आफ्टर दैट ही डिड हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी। इन दोनों मूवी के लिए उन्हें काफ़ी अप्रिशिएट भी किया गया। But Kay Kay Menon's breakthrough role was in movie Black Friday. Black Friday में जो रोल था वो काफ़ी लोगों को पसंद आया एंड ऑफकोर्स मुझे भी काफ़ी पसंद आया। वेट अ सेकेंड, ऐसे क्यों लग रहा है ये सब मैंने पहले भी बोला हुआ है?
इसे देजा चू कहते हैं।
देजा चू नहीं बे, देजा वू।
एनीवे, Kay Kay Menon ने आफ्टर ब्लैक फ्राइडे काफ़ी बेहतरीन रोल प्ले किए काफ़ी बेहतरीन मूवीज़ में। फॉर एग्जाम्पल सरकार, उसके बाद Shaurya, Mumbai Meri Jaan, Haider, Baby and the Ghazi Attack. But in recent time Kay Kay Menon का जो परफॉर्मेंस था वो काफ़ी ड्रॉप हो रहा था, but he made a brilliant comeback in the series Special Ops.
Pankaj Tripathi. Pankaj Tripathi ने अपने करियर की शुरुआत की रन मूवी से, opposite Vijay Raaz. Coincidence? Maybe. After that Pankaj Tripathi ने ओमकारा और अग्निपथ जैसी मूवी में छोटे छोटे रोल किए, बट उन्हें बड़ा ब्रेक मिला गैंग्स ऑफ वासेपुर मूवी में। गैंग्स ऑफ वासेपुर मूवी में जो उनका रोल था वो काफ़ी बेहतरीन था और काफ़ी लोगों को पसंद आया। आफ्टर दैट उन्हें काफ़ी बेहतरीन रोल प्ले किए मसान जैसी मूवी में, Manjhi the mountain man, after that Newton और फिर स्त्री। बट उन्हें एक्चुअल रिकग्निशन मिला दो बेहतरीन सीरीज़ में, पहले मिर्ज़ापुर और बाद में सेक्रेड गेम्स। इन दोनों सीरीज़ में उनका काम जो था वो काफ़ी लोगों को पसंद आया। And of course now Bollywood is going gaga over Pankaj Tripathi. Saurabh Shukla. Saurabh Shukla ने अपने करियर की शुरुआत की सत्या मूवी से, जहां उन्होंने कल्लू मामा का रोल प्ले किया, जो मेरा काफ़ी फेवरेट है क्योंकि वो कहीं मेरे मामा की तरह है, आई मीन काफ़ी टैलेंटेड है। बहुत गाली खाने वाला हूँ मैं। ओके एनीवे, Saurabh Shukla ने काफ़ी बेहतरीन रोल प्ले किए काफ़ी बेहतरीन मूवीज़ में, फॉर एग्जांपल ताल, हे राम और फिर नायक, युवा, उसके बाद लगे रहो मुन्ना भाई। अगर देखा जाए तो टैलेंटेड रोल्स की तो लिस्ट काफ़ी बड़ी है, बहुत सी मूवीज़ है जहाँ Saurabh Shukla ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। बट मुझे जो काफ़ी पसंद आया वो है जॉली एल एल बी के जज के role, both the movies. And of course Barfi movie में जो काम किया है Saurabh Shukla ने वो भी काफ़ी बेहतरीन है। Sanjay Mishra. Sanjay Mishra ने अब तक अपने करियर में 150 प्लस मूवीज़ की है, बट उनकी पहली मूवी जहां उनके रोल को क्रेडिट मिला वो थी सत्या। अनदर कोइंसिडेंस। Sanjay Mishra ने अपने करियर में बहुत सी फिल्मों में छोटे छोटे रोल किए, बट उनके टैलेंट को प्लेटफॉर्म मिला ऑफिस ऑफिस सीरियल में। After that Sanjay Mishra got opportunity to play a comic role in Golmaal movie and rest the Golmaal series happen. But उनकी सबसे फेवरेट मूवी जो मुझे पसंद है वो है आंखों देखी। क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है Sanjay Mishra ने। After that another brilliant movie Kamyaab. I mean Sanjay Mishra comedy, serious, emotional कौन से भी रोल आसानी से कर लेते हैं। उनके पास इतना टैलेंट है that he can pull it off. So ये थे कुछ ब्रिलियंट और अमेजिंग बट अंडररेटेड और जिन्हें अपना क्रेडिट पूरी तरह से नहीं मिलता ऐसे अमेजिंग bollywood actors. आपको ये वीडियो कैसी लगी ये कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। And of course do watch my other videos.